आज की वीडियो का बारे मैं बताऊं तो अभी जो आपने रिल देखी हैं उसकी एडिटिंग से किन वाले हैं युव आण्ड टक जरूर से देखना वीडियो पसंद हाते देन वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसे लगी और चैनल पर पहली बार आए थे थे दें सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है हम बढ़ते डारेक्ली वीडियो की ओर फर्स्ट ऑफ र्यक्वयरमेंट्स की बात करूं तो VN Video Editor जो की Play Store से मिल लाइगा टाइमस्टैम्प आभी वीडियो में देखने के मिल लाइगा और आडियो आपको मिल लाइगा टैलिकरम पर वहां से आपको डाउनलोड कर देना है अब आपको करना है New Project Top 1 VN Video Editor के अंदर और यहां से अपकी 13 वीडियोस यूज होंगी तो अपनी जो भी आपकी पसंद की वीडियोस है 13 वीडियोस आपको सेलेक्ट कर लेना है तो यहां पे हमने 13 वीडियोस सेलेक्ट कर ली हैं अभी 11 हुई 12 एं 13 यह हो गई, अब आपको टाइमलेंड में कर लेना है Add और Add करने के बाद सबसे पहला काम करना Main Sound को Off कर देना जो कि आपके वीडियो में Sound होगा उसे Off करके End में जाके इस Black Part को Delete करना है Delete करने में कोई भी परेशान होती तो टाइमलेंड को Zoom करके तब Delete करना अब आप आना शुरू में उपर औरिजिनल पर टैप करके 9.16 से लैक कर देना जो की रिल का रेश होता है अब आपको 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 टैप करना है और म्यूजिक को आप्शन में जाके जो इस ट्रेंड में यूज हो रहा है वो आपको टैलेग्राम पर मिल लाएगा वहां से डाउनलोड करके यहां पर म्यूजिक बीट को आप्शन में आना है यहां से पहली बीट लगाने 1.25 सेकेंड देन 1.45 1.65 1.81 1.99 2.19 2.37 2.56 2.74 2.93 3.13 4.19 पर टैप करके आपको एड कर लेना है इन डौट को अब आपको टाइम लाइन को जूम करना है थाकि आपको आपको आडियो भी जूम हो जाए उसके बाद इस प्लीट के ऑप्शन में टैप करके र एक वीडियो का एक पार्ट रखना है पार डिलीट डॉट पे गाई स्प्लिट पे टैप करा एक्स्टा पार डिलीट और इसी तरीके से आपको 13 की 13 वीडियो के साथ करना है यहां से हमने से स्प्लिट करा एक्स्टा पार डिलीट Split and extra part delete Split and extra part delete यहां हो गया यह end वाला part अब आपको यहां क्या करना है थोड़ा सा और आगे आना है और जहां पर आपका audio खतम हो रहा है उससे थोड़ा सा आगे आके Split पर टैप कर देना Split पर टैप करने के बाद extra part delete कर देना अब आपको वीडियो के इस तरीके से ड्रैक करना है और एकदम से चुम्बक की तरह चिपक जाएगी audio के पास तो समझ जाना कि यहां बिल्कुल must adjustment आपकी हो चुकी है उसके बाद आना effects को option में यहां पर आपको भतेरे दिख रहे हैं प्लस पर tap करने के बाद zoom in effect यहां पर करने के बाद या तो apply all कर देना तो और भी अच्छी लगेगी आपकी वीडियो और इस तरीके से आपका effect निकल के आएगा अब आपको क्या करना है यहां पर आपकी वीडियो यहां से completely must दिखने लगेगी अब आप चाहें तो end वाली वीडियो में आप अलग से एक effect लगा सकते हैं बागी आपकी मरजी है यहां पर effect लगाना मैंने आपको बता दिया और जो trend में use हो रहा है वो भी बता दिया यह काम करने के बाद वीडियो को कर देना एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट करने के बाद गैलरी में आजाएगी save to album पर tap कर देना और export original को on नहीं करना एक्सपोर्ट कर देना यह काम करते हैं आपकी वीडियो बन चुकी है I hope आपको tutorial easy लगा होगा अगर easy लगा देन इमानदारी से वीडियो को लाइक जरूर से कर देना कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी चलो पर पहली आ रहाए थे देन subscribe जरूर से करना हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में thanks watching this video